हेलो स्टूडेंट्स, तो अब हम करेंगे Question number-4. तो Question number-4 किस तरह से दे रखा है, यहाँ पे ये हमारा इस तरह से दे रखा है, इसको हमें सॉल्व करना है, यानी कि y की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो इसको किस तरह से सॉल्व करेंगे, यहाँ पे इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पे जब हम इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा five three y plus four is equals to minus two two minus six y. ये हमारा क्या इंप्लाई करेगा, फाइव थ्री ज़ा fifteen y plus five four ज़ा twenty is equals to minus का टू इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये माइनस का फोर, इस माइनस टू को इससे मल्टीप्लाई करेंगे minus minus plus two six ज़ा ट्वेल्व वाई। अब हमें क्या करना है, इसको सॉल्व करना है। तो सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, वेरिएबल वाले टर्म्स को एक तरफ लिख लेते हैं। यहाँ पे ये फिफ्टीन वाई है, इसको ऐसे लिखा रहने देते हैं, इसको ले जाते हैं हम लेफ्ट साइड में, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व वाई। यहाँ पे ये ट्वेंटी है, इसको ले जाएंगे राइट साइड में, तो ये हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी माइनस का फोर। अब यहाँ पे फिफ्टीन वाई में से अगर हम ट्वेल्व वाई को माइनस करेंगे तो ये बचेगा थ्री वाई, और यहाँ पे ट्वेंटी में अगर हम फोर को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर। तो यहाँ पे ये क्या इंप्लाई करेगा, यहाँ पे देखो ये थ्री जो है वो इसके मल्टीप्लिकेशन में इधर जाएगा तो डिवीजन में जाएगा, तो y is equals to हो जाएगा माइनस का twenty four upon three. Three का टेबल पढ़ते हैं, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, तो ये आएगा माइनस का एट। ये इंप्लाई करेगा y is equals to minus eight, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।